आप इनके मोबाइल कॉल्स डिटेल को निकलवा लीजिए। आज भी अगर इनके आर पी एन सिंह के साथ संबंध नहीं होंगे, अगर इनसे बात नहीं होती होगी, तो हम थूक के चाटने को तैयार।
इस पर कोई जवाब।
हम मा, मांग करते हैं आपके माध्यम से, हम अपने ऑल इंडिया कांग्रेस कमेटी से हमारी बातों को भेज दीजिए आप गोपनीय तरीके से ए आई सी सी का ऑब्जर्वर, और पता करा लीजिए कि क्या वस्तु स्थिति है संगठन की। हम चुनावी राजनीति जब करते हैं तो क्या इस चेहरे पर हम दो हज़ार चौबीस के चुनौतियों का मुकाबला किसी भी सूरत हाल में नहीं कर सकते। राहुल गांधी जी ने हमें सिखाया है, कहा है डरो मत। मल्लिकार्जुन खड़गे जैसा व्यक्तित्व हमारा सरपरस्ती कर रहे हैं, के सी वेणुगोपाल, अविनाश पांडे हमारे नेता हैं, लेकिन हम अपने संगठन, अपनी पार्टी को बिखरते हुए, टूटते हुए अपने आप को ये नहीं देख सकते। पार्टी सबकी है, हमारी भी है। हमारा भविष्य गैर कांग्रेसी तय करेगा, ये कहीं से भी जस्टिफाइड नहीं लगता है। बहुत ऐसे लोग हैं जिनको पार्टी में, जिनको जो जो हमारी राज्य में रहनुमाई कर रहे हैं, दूसरे दलों से आए हुए लोग हैं, उनको पार्टी में अगर टिकट नहीं मिलेगा, लेकिन हमें अगर नहीं मिले पार्टी में टिकट या सम्मान या पद या अधिकारी, तो हम पार्टी के वफादार कार्यकर्ता हैं, सिपाही हैं। हम इस विचारधारा से जुड़े हुए हैं, हम इसको छोड़कर कभी सपने में भी नहीं सोच सकते। तब बहुत लोगों का सपोर्ट है, कुछ लोग सामने हैं और बहुत सारे लोग इस लड़ाई में हमारे साथ इसलिए हैं कि वो कह रहे हैं कि हम चुनाव की राजनीति करते हैं और चुनाव की राजनीति में हमारे परम मित्र राजेश ठाकुर जी का चेहरा सामने रख करके दो हज़ार चौबीस के लोकसभा और विधानसभा चुनाव का मुकाबला किसी सूरत में नहीं करते। हमारे रक्त की धमनियों में कांग्रेस पार्टी है, कांग्रेस पार्टी की विचारधारा है। बत्तीस वर्षों में हमने कांग्रेस पार्टी में कई बार ऐसे मौके आए जब एक दो बजे रात को आंदोलन के दौरान पुलिस उठाया करती थी और पूरा घर उस समय परेशान हुआ करता था कि आखिर ऐसा कौन सा काम हम कर रहे हैं। हमने अपना सारा जीवन एक अलोक दुबे और साथियों को तैयार होने में वैचारिक रूप से बत्तीस वर्ष लगे। हमारे रक्त में कांग्रेस पार्टी दौड़ रही है और अगर प्रदेश अध्यक्ष को का हमको पार्टी से निकालना ही अगर विकल्प है तो हम पार्टी से निकलने को तैयार हैं। उनको अगर लगता है कि एक उनका ईगो सेटिस्फाइड हो रही है ये सर्वविदित हो चुका है कि सिर्फ तीन चार लोगों के ऊपर प्रदेश अध्यक्ष जी अपनी व्यक्तिगत लड़ाई को हम लोगों को निकालना चाहते हैं। निकाल दीजिए, डेढ़ साल हो गए, निकाल दीजिए। सब जानते हैं कि हमारे अच्छे मित्र थे, अच्छे मित्र हैं, अच्छे मित्र रहेंगे। हमारे अनुशासन समिति ने मीडिया में जाकर बयान दिया कि हम इनके जवाब से संतुष्ट नहीं हैं और इनको हम समय नहीं दे सकते। हम आपके कांग्रेस के कार्यकर्ता हैं। मीडिया में जाने के बजाय आप मुझे बुला के पूछ सकते थे कि आपने गलती की है, क्यों नहीं आपको छह साल के लिए पार्टी से निलंबित या निष्कासित कर दिया जाए। लेकिन आपको हमारी छवि, हमारी प्रतिष्ठा जनता के सामने धूमिल करने का था। जिस समय कल आपने प्रेस कॉन्फ्रेंस किया है, उस समय से लगातार लोगों के फोन आ रहे हैं। घरों में जब हम प्रवेश किए हैं रात में, तो घरों में भी पूछा जा रहा है आखिर कौन सा गुनाह किया है जो आपको पार्टी छह साल के लिए निलंबित करने के लिए जा रही है। मुझे नहीं लगता है कि हमने, जैसा हमारे साथियों ने कहा, कि हमने कोई गलती किया है। इस राज्य में बाईस वर्षों में पहली मर्तबा एक ऐसे गठबंधन की सरकार को मौका दिया प्रचंड बहुमत राज्य की जनता ने। गणेश परिक्रमा करके हम मा, मांग करते हैं आपके माध्यम से, हम अपने ऑल इंडिया कांग्रेस कमेटी से हमारी बातों को भेज दीजिए आप गोपनीय तरीके से ए आई सी सी का ऑब्जर्वर, और पता करा लीजिए कि क्या वस्तु स्थिति है संगठन की। हम चुनावी राजनीति जब करते हैं तो क्या इस चेहरे पर हम दो हज़ार चौबीस के चुनौतियों का मुकाबला किसी भी सूरत हाल में नहीं कर सकते। राहुल गांधी जी ने हमें सिखाया है, कहा है डरो मत। मल्लिकार्जुन खड़गे जैसा व्यक्तित्व हमारा सरपरस्ती कर रहे हैं, के सी वेणुगोपाल, अविनाश पांडे हमारे नेता हैं, लेकिन हम अपने संगठन, अपनी पार्टी को बिखरते हुए, टूटते हुए अपने आप को ये नहीं देख सकते। पार्टी सबकी है, हमारी भी है। हमारा भविष्य गैर कांग्रेसी तय करेगा।
ये कहीं से भी जस्टिफाइड नहीं लगता है। बहुत ऐसे लोग हैं जिनको पार्टी में, जिनको जो जो हमारी राज्य में रहनुमाई कर रहे हैं, दूसरे दलों से आए हुए लोग हैं, उनको पार्टी में अगर टिकट नहीं मिलेगा, लेकिन हमें अगर नहीं मिले पार्टी में टिकट या सम्मान या पद या अधिकारी, तो हम पार्टी के वफादार कार्यकर्ता हैं, सिपाही हैं। हम इस विचारधारा से जुड़े हुए हैं, हम इसको छोड़कर कभी सपने में भी नहीं सोच सकते।
तो जो आप लोगों को समय दिया गया, आप लोगों ने जवाब क्यों नहीं दिया? दूसरा कि आपके साथ कोई जिला अध्यक्ष नहीं है। आप कह रहे हैं कि जिला अध्यक्ष नाराज है, तो वो जिला अध्यक्ष होना चाहिए ना आपके साथ।
देखिए, बहुत सही सवाल आपने किया है। आप चौबीसों जिला उठा करके देख लीजिए, कोई ऐसा जिला नहीं है जहां पिछले चार दिसंबर से मारा पीटी, गाली गलौज, धक्कम धक्की, अपमान, पैसा छीना झपटी, कोई ऐसा जिला नहीं है जहां लोग आंदोलन नहीं कर रहे हैं। अनुशासन का डर आप दिखा रहे हैं जरूर, लोगों को अनुशासन का डर का। और कांग्रेस के कार्यकर्ता, एक चीज आप जान लीजिए, ऐसे ही नहीं एक सौ चालीस वर्षों से ये पार्टी आगे बढ़ रही, कुछ है इसमें जो हमारी हस्ती मिटती नहीं है। सब बहुत लोगों का सपोर्ट है, कुछ लोग सामने हैं और बहुत सारे लोग इस लड़ाई में हमारे साथ इसलिए हैं कि वो कह रहे हैं कि हम चुनाव की राजनीति करते हैं और चुनाव की राजनीति में हमारे परम मित्र राजेश ठाकुर जी का चेहरा सामने रख करके दो हज़ार चौबीस के लोकसभा और विधानसभा चुनाव का मुकाबला किसी सूरत में नहीं कर सकते।
आप, आप तीनों नेता जवाब नहीं देते।
एक मिनट, एक मिनट,
तो ये तो सबसे पहले अनुशासनहीनता है। आप पार्टी को कुछ नहीं समझ रहे हैं, आप अनुशासन समिति के जितने सदस्य हैं उनको कुछ नहीं समझ रहे हैं। आपको कम से कम जो आप कह रहे हैं कि हमको बोलने का मौका मिलना चाहिए, तो ये जो शोकॉज है ये क्या है?
जिस वक्त आर पी एन सिंह जी कांग्रेस छोड़ रहे थे, छोड़ने के चार महीने पहले से लगातार ये मीडिया में सुर्खियां, आपके चैनल में भी सब जगह ये हो रहा था, आर पी एन सिंह जी जाने वाले, आर पी एन सिंह जी जा रहे हैं, आर पी एन सिंह जी अब जाएंगे। और जाने के ठीक पहले उन्होंने एक ऐसे व्यक्ति को अध्यक्ष बनाया जो सबको पता है कि उनकी काबिलियत सिर्फ इतनी थी कि वो आर पी एन सिंह जी के इर्द गिर्द में रहा करते थे और उन्होंने आर पी एन सिंह जी ने एक अपना आदमी यहाँ पर छोड़ के गए जो उनको मौका देता रहे राजनीति में jharkhand में।
आर पी एन सिंह के बनाए हुए ये चूंकि प्रभारी होता है कांग्रेस पार्टी में, प्रभारी की बातों को आईना होता है कांग्रेस अध्यक्ष का। हम क्यों बोलते हैं हाई कमान, हाई वो है और प्रभारी कमान होते हैं, इसलिए हाई कमान बेस्ड पार्टी हम कहते हैं कि हाई कमान जो वो उनके हाथों में थी, उन्होंने गलत तरीके से इसलिए बनाया क्योंकि उनको भाजपा में जाना था।
तो सोनिया गांधी को दिग्भ्रमित किया गया, तो सोनिया गांधी को समझ नहीं है तब
बिल्कुल हंड्रेड परसेंट नहीं, वो समझ देखिए आप जिस चीज की ओर, मैं बिल्कुल, मैंने क्या कहा, हाई कमान को का चेहरा होता है प्रभारी।
नहीं, एकदम क्लियर हम पूछ रहे हैं।
अगर प्रभारी ने हाई कमान के पास जाकर के ये कहते हैं ये काम हो रहे, तो ये बी जे पी में जाने वाले थे ये, और बी जे पी में जाते जाते इन्होंने इनको पदस्थापित किया। इसीलिए हम ये बार बार कह रहे हैं कि आप इनके मोबाइल कॉल्स डिटेल को निकलवा लीजिए। आज भी अगर इनके आर पी एन सिंह के साथ संबंध नहीं होंगे, अगर इनसे बात नहीं होती होगी, तो हम थूक के चाटने को तैयार हैं।
इस पर कोई जवाब देने को तैयार नहीं।
इस पर वो कोई जवाब देते नहीं। न, नहीं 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 व्यक्तिगत संबंध कैसे हो सकते हैं?
अरे व्यक्तिगत समझ किसी से हो इसमें बात
हमारे संबंध अगर भारतीय जनता पार्टी से है, प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष का संबंध व्यक्तिगत और भारतीय जनता पार्टी के नेता से है, तो मैं समझता हूं
वो क्लियर नहीं हुआ है। नहीं, आप आ,
और अनुशासन अनुशासन
ये दुर्भाग्य है।
आलोक जी वो दोनों चीज क्लियर नहीं हुआ।
सब
आप लोगों ने पहला जवाब क्यों नहीं दिया ये बता दीजिए।
जवाब
मैंने जवाब दिया,
आप लोग
जवाब दिया है, जवाब दिया है इन्होंने, जवाब
जवाब दिया हम लोगों ने,
नहीं, इनका नहीं, आप तीनों का हम पूछ रहे
हम
नहीं तीनों का,
हैं।
नहीं दिया, जवाब दिया है
तीनों ने जवाब दिया है जी।
अनुशासन समिति झूठ बोल रही है,
झूठ बोल रही है, झूठ बोल रही है,
जी, जवाब दिया है।
आप लोग भेजे हैं
झूठ बोल रही है अनुशासन समिति
पत्र का पत्र का
नहीं, नहीं आप उसको सार्वजनिक किए,
जी। हाँ, अनुशासन समिति को
उसका कोई कॉपी है सार्वजनिक की?
बात समझ लीजिए, बात सुन लीजिए, कुछ चीजें हमको भी अनुशासन के दायरे में रहना है।
अनुशासन समिति से
अरे वो जारी कर
अनुशासन समिति को दायरे में रहना चाहिए था, लेकिन अनुशासन समिति ने हर चीज को सार्वजनिक किया प्लेटफॉर्म पर। हमने जवाब दिया, बोल तो रहा हूं, मैंने जवाब दिया।
हम लोग चाहते हैं कि वो आप सामने करें।
नहीं नहीं, हमको जो जानकारी आलोक जी कि आप लोगों
हम झूठ बोलेंगे?
नहीं नहीं झूठ आप
ने समय की मांग की थी कि और समय चाहिए।
हाँ जवाब दिया ना,
हाँ, जवाब दिया ना, जवाब दिया ना।
नहीं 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 वो नहीं किए थे साधु जी।
समय की मांग क्या है?
अरे वही किए थे,
अरे साधु जी किए थे, हम मानते
नहीं, अरे
नहीं भाई
साधु जी आप किए थे, समय की मांग मांगे थे कि नहीं?
नहीं नहीं, हमने तो जवाब दिया,
और आप समय भी मांगे थे।
ये जवाब दिया था जो अस्वीकृत हो गया।
नहीं,
समय इन लोगों ने
हमने हमने जवाब सीधे दिया।
तीन लोग आपके जवाब से संतुष्ट नहीं है।
नहीं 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 अविनाश
हाँ,
और आप लोग लिख के दिए थे कि हमको समय चाहिए, जवाब आप लोग नहीं दिए थे।
जी, हाँ सम, समय की मांग किए
अरे
क्या हो,
थे
वही वही हुआ ना, अरे वही हम समझ गए
वो क्या होता है? नहीं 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 वो
तो
उसमें लिखे
तो
समय की मांग हम कर रहे हैं, जवाब वो मीडिया में देंगे, हमको ना बोलेंगे कि समय मिलेगा कि नहीं मिलेगा।
नहीं नहीं
समय जब कल पूर्ण हो गई, बैठक जब हुई,
नहीं नहीं, कल आपका जो अनुशासन समिति है उन लोगों ने यही कहा कि आप लोगों ने जो पत्र लिखा उस जवाब में उसमें कहा कि हमें समय चाहिए, लेकिन जो पार्टी का संविधान है उसमें ऐसा कोई नहीं है कि आप लोगों को
हाँ,
नहीं किए। हाँ ठीक बोलो।
समय देने का चीज है।
हाँ
तो वह, तो आप चिट्ठी हम लोग का पढ़ेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा, उसमें इतने जटिल धाराओं का
और साधु शरण जी ने जो जवाब दिया वो अस्वीकृत।
क्या क्या
अच्छा, एक अलोक दुबे, अब आप क्या करेंगे? कल प्रभारी भी jharkhand दौरे पर आ रहे हैं, मुलाकात करेंगे?
अच्छा, एक
हाँ बिल्कुल मुलाकात करें, बिल्कुल मुलाकात।
अच्छा, एक चीज और हो रहा है, आप लोग बार बार कह रहे हैं कि किसी आदिवासी को ही बनाना चाहिए, नाम भी ले रहे हैं कि जो पिछले बार थे दो हज़ार उन्नीस में जो आया, नहीं
नहीं नाम नहीं, नाम
नाम किसे ले रहे हैं?
नहीं नहीं वो क्या हुआ दो हज़ार उन्नीस में क्या आया?
ना,
सुखद परिणाम आए, मैंने कहा।
हाँ वही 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 मैंने हम उदाहरण बता रहे हैं।
हाँ
तो ऐसा क्यों आपको लगता है, और आपके नजर में ऐसे कितने नेता हैं आप बता दीजिए, क्योंकि एक आरोप यह भी है आप पर कि आप रामेश्वर उरांव जी के कार्यकाल को छोड़ दीजिए तो आलोक जी तो कम से कम हर प्रदेश अध्यक्ष का जो है विरोध में रहे।
ठीक है, बहुत अच्छा बात आपने कहा, बहुत अच्छा बात आपने कहा,
ये तो है।
बता दीजिए किससे किससे किसे विरोध में रहे।
बहुत हम बता देते हैं, हाँ बता देते हैं किनसे किनसे विरोध रहे हैं हमारे। डॉक्टर अजय कुमार, डॉक्टर अजय कुमार जी के साथ भी मैंने काम किया, सुन लीजिए।
अजय कुमार से, सुखदेव भगत
सुखदेव भगत जी के साथ तो लोग आरोप लगाते थे कि अलोक दुबे जो कहते हैं वही सुखदेव भगत सुनते हैं
नहीं, तो बाद में हुआ, शुरू में आप उनका विरोध कर रहे।
ना।
नहीं नहीं, कभी नहीं, किसी का नहीं।
एक दिन भी विरोध नहीं, कहाँ से जानकारी आपको इन्फॉर्मेशन है, रॉन्ग इन्फॉर्मेशन दिया गया आपको ना, कभी नहीं, आपको गलत इन्फॉर्मेशन है।
अजय कुमार का भी रॉन्ग। तो ये पहला ऐसा प्रदेश अध्यक्ष है जिनका विरोध कर रहे हैं।
ऑफ कोर्स ऑफ कोर्स आपको गलत जानकारी है।
पहला
राजनीतिक कार्यकाल में जब से हम लोगों ने संगठन में आए हैं,
पूरे बत्तीस साल के कार्यकाल में आज तक किसी ने विरोध नहीं किया,
इससे पहले भी आप लोग कभी पार्टी से निष्कासित हुए हैं?
कभी नहीं निष्कासित हुआ, कभी नहीं, कोई नहीं, आपको कोई निष्कासित नहीं है।
कभी नहीं। आप लोग बस कोई नहीं।
सुन लीजिए, बात समझ लीजिए। सुशीला केरकेट्टा जी के साथ रहे, प्रदीप बालमुचू जी के साथ काम किया, सुखदेव भगत जी के साथ काम किया, डॉक्टर अजय कुमार जी के साथ काम किया, रामेश्वर राव जी के साथ काम किया, किसी के साथ आज तक न कोई मतभेद रहा और न ही कोई सार्वजनिक रूप से इस प्रकार के आरोप या प्रत्यारोप हुए। आरोप और प्रत्यारोप जो उन्होंने लगाया वो वो लगातार इन्हीं तीनों के चारों के ऊपर में जो है कर रहे हैं।
कांग्रेस में संविधान में बता रहा है कि समय नहीं, और वही अनुशासन समिति ने कल दो
दूसरे पार्टियों का भी विकल्प है क्या?
आगे आगे आप लोग की क्या रणनीति
दिन का समय भी दिया है लोगों को।
आगे आगे
होगी दुबे जी?
आलोक जी दूसरे पार्टी में भी शामिल हो सकते हैं।
क्या भविष्य में हम ये मानकर चले कि आप लोग किसी दूसरे दल में भी जा सकते हैं, ऐसी संभावना है, या इसी घर में रहेंगे, लड़ाई लड़ते रहेंगे?
या यही घर में रहेंगे, अपनी लड़ाई लड़ते रहेंगे?
हमने पहले ही कहा आपको, हमने शुरू ही कहा, स्टार्ट ही मैंने, हम लोगों ने अपने संबोधन से ही कहा कि कांग्रेस और कांग्रेस की विचारधारा हमारे रक्त की धमनियों में दौड़ रहा है। और इस पार्टी में जो लोग आज हैं, आप तीन दिन पहले देखे किस तरह से चर्चाओं का बाजार गर्म रहा।
परिस्थितियां हुई थी
आप लोगों ने देखा था तीन दिन पहले अमित शाह जी के jharkhand दौरे के दौरान क्या दौर, क्या जो है वो तेजी से राजनीतिक परिदृश्य बदल रहे थे। ये प्रदेश अध्यक्ष सोनिया गांधी के मूल सवाल पर पार्टी छोड़ के चले गए थे, कल फिर नहीं जाएंगे पूरी पार्टी को लेकर के, इसकी कोई गारंटी नहीं है। और आने वाले दिनों में भी क्या राजनीतिक उथल पुथल हो सकते हैं, हम इसको पूरे दावे के साथ कह सकते हैं कि आप असक्षम हैं। तीन तीन एम एल ए अगर आपके जा रहे हैं बाहर और आप उनको ट्रेस करके एफ I R कर रहे हैं, तो प्रदेश अध्यक्ष की ये जिम्मेदारी थी कि उन तीनों को देखते, बुलाते, बैठाते, समझाते, जानकारी थी।
और उन्होंने कहा भी कि जानकारी थी तो जानकारी थी तो क्या कमी थी।
आलोक जी, ये तो लग ही रहा है कि बीजेपी देखिए जहां एक तरफ तैयारी कर रही है मिशन दो हज़ार चौबीस, कांग्रेस अपने में उलझ के रह गई है, प्रेस कांड, अभी ई डी का फरमान, आप लोगों का निष्कासन, कांग्रेस अपने लक्ष्य से भटक गई है।
इसकी विफलता है, वही चीज मैं कह रहा हूं कि ये विफलता, ये सिचुएशन किसने क्रिएट किया? साधु शरण जी ने बहुत अच्छा कहा। देखिए, जो आदमी कभी संगठन नहीं चलाए हैं उनको अगर अचानक से संगठन चलाने की जिम्मेदारी देंगे, तब जबकि कांग्रेस पार्टी में प्रदेश अध्यक्ष की बहुत बड़ी भूमिका होती है। प्रदेश अध्यक्ष इक्विवेलेंट टू चीफ मिनिस्टर होते हैं। हमारे यहाँ प्रदेश अध्यक्ष कांग्रेस पार्टी के अंदर में बहुत बड़ा ओहदा होता है। तो अगर उसके नेतृत्व पर लगातार पूरे राज्य में सवाल उठ रहे हैं तो आप उसको खामोशी से या अनुशासन का डर दिखाकर नहीं दबा सकते। अगर आपको यही विकल्प है कि हम लोग तीनों चारों को निकालने से पार्टी मजबूत हो जाएगी, तो आप जो है पूरी तरह से आप स्वतंत्र हैं, क्योंकि आज आपके हाथों में सिस्टम है, आप पार्टी के कर्णधार हैं, आप फैसला ले।